Hello students, this is Harish Panchal and welcome to my YouTube channel. और आज हम करने वाले हैं हमारा third lesson first flight book में से, और इस लेसन का नाम है टू स्टोरीज़ अबाउट फ्लाइंग। इसमें दो कहानियां हैं। इसमें पहली जो कहानी है वो है His First Flight, जिसे Liam O’ Flaherty ने लिखा है, और दूसरी कहानी है ब्लैक एरोप्लेन, जिसे फ्रेडरिक फॉर्सेथ ने लिखा है। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम चलिए हम इसको करते हैं वर्ड बाय वर्ड। सो जो ये लेसन है फर्स्ट, His First Flight, ये एक seagull के बारे में है, एक पक्षी के बारे में है जो समंदर के आसपास के एरिया में रहता है, उड़ता भी है और एक बत्तख की तरह ये पानी में तैरता भी है। तो the young seagull was alone on his ledge. एक नन्हा सा seagull पक्षी, अ, अपनी चट्टान पर बिल्कुल अकेला था। His two brothers, इसके दो भाई, एंड his sister और इसकी बहन, had already flown away the day before, एक दिन पहले ही उड़ चुके हैं। He had been afraid to fly with them, और ये जो seagull है इसे उनके साथ उड़ने में काफ़ी डर लगा। Somehow when he had taken a little ran forward to the brink of the ledge and attempted to flap his wings, he became afraid. थोड़ी बहुत हिम्मत जुटा कर ये चट्टान के किनारे तक जो है दौड़ता हुआ गया, अपने पंख फड़फड़ाता है और अचानक से डर जाता है और अपने जो पंख है उनको रोक लेता है। The great expanse of sea stretched down beneath, क्योंकि चट्टान के आगे विशाल समंदर था और ये विशाल समंदर को देखकर डर जाता है। And it was such a long way down, miles down, और ये जो चट्टान थी काफ़ी ऊंची थी, इसका मतलब नीचे जो गहराई थी वो बहुत ही ज़्यादा थी, miles down. He felt certain that his wings would never support him. अब इसे, अब इस ये जो है ना, जो seagull है अपने मन में ठान बैठता है कि इसके पंख कभी भी इसको सपोर्ट नहीं करेंगे। So he bent his head and ran away back to the little hole under the ledge where he slept at night. तो वो क्या करता है, बेचारा निराश हो जाता है और अपना सिर झुकाकर उस होल के पास आ जाता है जो लेज के अंदर होता है, और पूरी रात वो उसी में गुजारता है। Even when each of his brothers and his little sister, whose wings were far shorter than his own, ran to the brink, flapped their wings and flew away, he failed to muster up courage to take that plunge, plunge which appeared to him so desperate. Okay, Even when each of his brothers, यहाँ तक कि जो इसके दोनों भाई हैं और जो उसकी छोटी बहन है उसके पंख भी इससे कहीं छोटे हैं, लेकिन फिर भी वो चट्टान की किनारे तक जाते हैं दौड़ते हुए और अपने पंख फल फड़फड़ाते हैं और उड़ जाते हैं। लेकिन ये इतनी हिम्मत भी नहीं जुटा पाता, इसीलिए ये बहुत ही ज़्यादा निराश हो जाता है। His father and mother had come around, उसके माता पिता उसके पास आते हैं। कॉलिंग टू हिम श्रिली, उसे चिल्लाकर बोलते हैं। अपब्रेड हिम, उसे जो है नीचा दिखाते हैं, धमकाते हैं। Threatening to let him starve on his ledge unless he flew away, और उसके माता पिता उसे धमकी देते हैं कि तुम इसी चट्टान पर रहोगे अगर तुम उड़ने की कोशिश नहीं करोगे और तुम यहीं पर भूखे मर जाओगे। But for the life of his he could not move, लेकिन अपने जीवन के लिए भी ये हिलता नहीं है क्योंकि ये काफ़ी डरा हुआ है, इसको लगता है कि जो इसके पंख हैं इसको सपोर्ट नहीं करेंगे। That was twenty four hours ago, ऐसा चौबीस घंटे पहले हुआ था। Since then nobody had come near him, और तब से उसके पास कोई भी नहीं आया है। द डे बिफोर, एक दिन पहले, ऑल डे लॉन्ग, पूरा दिन, he had watched his parents flying about with his brothers and sisters. एक दिन पहले उसने देखा कि जो उसके माता पिता हैं उसके भाई बहनों के साथ उड़ रहे हैं। Perfecting them in the art of flight, और उसके भाई बहनों को उड़ने की कला में निपुण कर रहे हैं। Teaching them how to skim the waves, और उसके माता पिता उसके भाई बहनों को सिखा रहे हैं कि वो किस तरीके से लहरों को चीरें उड़ उड़ा उड़ने के लिए। And how to dive for fish, और मछली पकड़ने के लिए किस तरीके से गोता लगाया जाए। He had in fact seen his older brother catch his first herring and devour it, और यहाँ तक कि उसने ये भी देखा कि उसका जो बड़ा भाई है उसने अपनी पहली हेरिंग पकड़ी, मतलब एक तरह की मछली होती है ये, उसको पकड़ा और उसको किस तरीके से उसने खाया या फिर निगला। स्टैंडिंग ऑन अ रॉक, एक चट्टान पर खड़े होकर ही while his parents circled around praising, what is this, okay, raising a proud cackle. Okay, उसने देखा कि जो उसके भाई है उसने अपनी पहली मछली पकड़ी और वो एक चट्टान पर खड़ा है और उसके माता पिता उसके चारों तरफ उड़ रहे हैं और कैकल कर रहे हैं, मतलब जैसे पक्षी करते हैं ची ची, वैसे गर्व के साथ कैकल कर रहे हैं। एंड ऑल द मॉर्निंग, पूरी सुबह, the whole family had walked about on the big plateau midway down the opposite cliff, taunting him with his cowardice. और पूरा पूरी सुबह एक और चट्टान है जो उस चट्टान के बिल्कुल सामने है जहाँ पर उसका परिवार है और वो उस छोटे से प्लेटू पर, छोटे से चट्टान पर पूरा परिवार इसको देख रहा है जो कि बिल्कुल ऑपोजिट दिशा में है, और उसकी कावर्डाइस मतलब उसकी कायरता के ऊपर उसे टॉन्टिंग कर रहा है, उसे टॉन्ट कर रहा है, उसको उसको ताने मार रहे हैं।
The sun was now ascending the sky. अब सूरज जो है आसमान में चढ़ रहा है, blazing on his ledge that faced the south, और जो उसकी चट्टान है वो दक्षिण की तरफ उसका फेस है और वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा तेज़ धूप लग रही है। ही फेल्ट द हीट, और ये जो पक्षी है seagull, नन्हा सा जो पक्षी है, इसे गर्मी महसूस हो रही है because he had not eaten since the previous nightfall. लेकिन इसे गर्मी महसूस हो रही है क्योंकि इसने पिछली रात से कुछ नहीं खाया है। He stepped slowly out to the brink on the ledge. Okay, और वो क्या करता है, वो इस चट्टान के किनारे तक बिल्कुल धीरे धीरे जाता है and standing on one leg, और वहाँ पर जाकर एक पैर पर खड़ा हो जाता है। With the other leg hidden under his wing, और जो दूसरा पैर होता है इसका वो अपने पंखों में छिपा लेता है। ही क्लोज्ड वन आई, और वह अपनी एक आंख बंद कर लेता है, देन दी अदर, और फिर वो अपनी दूसरी आंख भी बंद कर लेता है। And pretended to be falling asleep, और वो जो seagull है वो ऐसे दिखावा करता है कि जैसे वो सो गया है। Still they took no notice of him, और लेकिन फिर भी उसका परिवार उसकी तरफ ध्यान नहीं देता। He saw his two brothers and his sister lying on the plateau dozing with their heads sunk into their necks. अब वो देखता है कि जो उसके दो बड़े भाई हैं और जो उसकी बहन है वो प्लेटू पर, इस चट्टान पर सो रहे हैं, डोजिंग ले रहे हैं, और उनके जो सिर हैं वो उनकी गर्दनों के अंदर हैं। His father was preening the feathers on his white back, और जो उसके पिता हैं वो अपने बैक के जो वाइट फैदर्स हैं, पंख हैं, उनको आ, सही कर रहे हैं। Only his mother was looking at him, केवल उसकी माँ उसकी तरफ देख रही है। She was standing on a little high hump on the plateau, और उस चट्टान पर एक छोटे से हम्प के ऊपर वो बैठी हुई है, सॉरी खड़ी है। Her white breast thrust forward, और उसका सफ़ेद सीना बाहर की तरफ निकला हुआ है। नाउ एंड अगेन, कभी कभी she tore at a piece of fish that lay at her feet, कभी कभी वो अ, मछली का टुकड़ा तोड़ती है जो मछली उसके पैरों में पड़ी हुई है। And then scraped each side of her beak on the rock, और फिर वो चट्टान से अपनी चोंच के दोनों जो सिरे हैं उनको पहना करती है। The sight of the food maddened him, और खाना देखकर ये जो seagull है बिल्कुल जो है पागल हो उठता है। How he loved to tear food that way, उसे इस तरह से खाना खाने को फाड़ना कितना अच्छा लगता है। Scraping, scraping his beak now and again to whet it, और अपनी चोंच को पैना करने के लिए पत्थर पर उसको अपनी चोंच रगड़ना कितना अच्छा लगता है। Ga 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 he cried Ga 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 he cried begging her to bring him some food. अब वो जैसे ये seagull है अपनी भाषा में गा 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 करके जो है रोता हुआ विनती करता है अपनी मदर से ताकि वो उसे कुछ खाना दे सके। Goal call और she screamed back derisively, और जो उसकी मदर है वो भी उसके उसको जो है इस तरीके से अपनी आवाज़ में जवाब देती है। But he kept calling plaintively, लेकिन वह उसे बोलता ही रहता है, चिल्लाकर बोलता ही रहता है। And after a minute or so he uttered a joyful scream, और कुछ ही देर बाद, एक या दो मिनट के बाद वो खुशी से चिल्लाता है। His mother had picked up a piece of the fish and was flying across to him with it. उसकी मदर ने मछली का एक टुकड़ा अपनी चोंच में पकड़ लिया और वो उसकी तरफ उड़ान भरते हुए आ रही है। ही लीन्ड आउट, वह थोड़ा सा झुकता है, ईगरली, वह जिज्ञासा से थोड़ा सा झुकता है, tapping the rock with his feet, और जो रॉक है, चट्टान है, अपने पैरों से उसको पीटता है, थपथपाता है, मतलब टैप करता है। Trying to get nearer to her, और वह अपनी मदर के बिल्कुल करीब जाना जाने की कोशिश करता है, एज she flew across, क्योंकि वो उसके सामने उड़कर आ रही है। But when she was just opposite to him, लेकिन जब उसकी मदर बिल्कुल उसके सामने होती है, she halted, वह रुक जाती है। हर विंग्स मोशनलेस, उसके पंख रुक जाते हैं। The piece of fish in her beak almost within reach of his beak, और जो मछली का टुकड़ा उसकी मदर की चोंच के अंदर होता है वो इसकी चोंच में बिल्कुल पहुंचने ही वाला होता है। He waited a moment in surprise, और वो हैरान होकर एक मिनट के लिए आ, सोचता है, wondering why she did not come nearer, और वो सोचता है कि उसकी मदर उसके करीब क्यों नहीं आ रही है। एंड then, और फिर मैडन्ड बाय हंगर, वह भूख से पागल हो चुका होता है। He dived at the fish, और वह मछली पकड़ने के लिए डाइव लगाता है। With a loud scream he fell outwards and downwards into space, और बिल्कुल बहुत ज़्यादा चीखता हुआ वो ऊपर नीचे पलटता हुआ एक गहरे स्पेस में जो है कूद जाता है, नीचे गिर जाता है। Then a monstrous terror seized him, और एक भयानक आतंक उसे जकड़ लेता है। And his heart stood still, और उसका जो दिल है वो बिल्कुल स्थिर हो जाता है। He could hear nothing but it only lasted a minute. He could hear nothing, वह कुछ नहीं सुन सकता था, लेकिन ऐसा सिर्फ एक ही मिनट तक हुआ। The next moment he felt his wings spread outwards, अगले ही पल उसके जो पंख थे उससे महसूस हुए कि वो बाहर की तरफ खुल चुके हैं। And wind rushed against his breast feathers, और जो उसकी छाती के जो पंख हैं फेदर्स है, पर हैं, उनसे टकराती हुई जो हवा है वो पीछे की तरफ जा रही है। Then under his stomach, उसके पेट तक जा रही है, एंड अगेंस्ट his wings, और फिर वो उसके पंखों तक जा रही है। He could feel the tap of his wings cutting through the air. वह आ, <clears throat> अपने पंखों की टिप को महसूस कर रहा था कि वो हवा को कैसे काट रही हैं। He was not falling headlong now. अब वो सिर के बल बिल्कुल भी नहीं गिर रहा था। He was soaring gradually downwards and outwards, और वो धीरे धीरे ऊपर नीचे जो है उड़ रहा था। He was no longer afraid, अब वो डरा हुआ नहीं था। He just felt a bit dizzy, उसे थोड़ा सा आ, उसका सिर भारी हो रहा था, मतलब हल्का फुल्का चक्कर सा आ रहा था। Then he flapped his wings once and he soared upwards, और फिर वो अपने पंख फड़फड़ाता है एक बार और फिर वो ऊपर की तरफ उड़ने लग जाता है। गा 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 gol call o, his mother swooped past him, और उसकी मदर गाना गाते हुए उसके पीछे आ जाती है। Her wings making a loud noise, और उसकी मदर के जो पंख हैं वो बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहे हैं। He answered her with another scream, और वह भी जो है अपनी मदर की जो बात का जवाब देता है ज़्यादा चिल्लाकर। Then his father flew over his screaming, और फिर उसके जो पिता हैं उसके ऊपर से चिल्लाते हुए जाते हैं। He saw his two brothers and his sister flying around him, curveting and banking and soaring the and and diving. और फिर जो है वो देखता है कि उसके भाई बहन भी उसके चारों तरफ ऊपर नीचे उड़ते हुए उसके साथ उड़ रहे हैं। Then he completely forgot that he had not always been able to fly, और फिर वो पूर्ण रूप से ये भूल जाता है कि वो कभी भी जो है उड़ना नहीं सकता था। And commanded himself to dive and soar and curve shrieking shrilly, और फिर वो अपने आप को कमांड देता है, वो ऊपर नीचे कर करता हुआ मुड़ता हुआ उड़ता है और चिल्लाता है। He was near the sea now, अब वह जो है समंदर के पास आ चुका है। फ्लाइंग स्ट्रेट ओवर इट, और बिल्कुल समंदर के ऊपर उड़ रहा है। Facing straight out over the ocean, और समंदर के बिल्कुल ऊपर उड़ रहा है। He saw a vast green sea beneath him, वह उसने देखा कि उसके नीचे बिल्कुल वास्ट हरे रंग का जो है समंदर है। With little ridges moving over it, हल्के फुल्के सरकंडे उसके ऊपर हैं। And he turned his beak sidewise and cawed amusedly, और फिर वो अपनी जो चोंच है चोंच से अपनी साइड्स में देखता है और मुस्कुराता है। His parents and his brothers and sister, उसके माता पिता, उसके भाई बहन had landed on this green flooring ahead of him, और ये जो हरे रंग का जो फ्लोर है, हरे रंग का जो समंदर है, उसके ऊपर उतर जाते हैं। They were beckoning to him, वे उसको चिल्लाकर बुला रहे हैं। कॉलिंग श्रिली, वे उसको चिल्लाकर बुला रहे हैं। He dropped his leg to stand on the green sea, वो अपना पैर नीचे रखता है उस समंदर पर बैठने, खड़े होने के लिए। His legs sank into it, लेकिन उसके जो पैर हैं पानी में डूब जाते हैं। He screamed with fright, वह डर से चिल्लाता है। And attempted to raise again flapping his wings, और अपने पंख फड़फड़ाता हुआ उड़ने की कोशिश करता है, उठने की कोशिश करता है। But he was tired, लेकिन वह थका हुआ है। एंड वीक, और वह कमज़ोर भी है। विद हंगर, वह भूख से कमज़ोर है। And he could not rise, अब वह खड़ा नहीं हो सकता था। एग्जॉस्टेड, उसका दम घुट जाता है, का दम घुट जाता है। बाय द स्ट्रेंज एक्सरसाइजेस, अजीब सी एक्सरसाइज को करने से उसका दम घुट जाता है। His feet sank into the green sea, उसके पैर हरे समंदर में डूब जाते हैं। And then his belly touched it, और फिर उसका पेट पानी से, पानी को छूता है। And he sank no further, अब फिर वो ज़्यादा नहीं डूबता। He was floating on it, वह पानी के ऊपर तैर रहा था। And around his, and around him his family was screaming, और उसके चारों तरफ उसका परिवार चिल्ला रहा था। प्रेजिंग हिम, उसकी प्रशंसा कर रहा था। And their beaks were offering him scraps of dog fish, और जो उसका परिवार है वो उसे मछली के टुकड़े दे रहा था। He had made his first flight, तो इस तरीके से उसने अपनी जो First Flight है वो भर ली। यहाँ पर हमारा ये जो लेसन है वो फिनिश हो चुका है। सो आई होप सो ये लेसन आप लोगों को समझ में आया होगा, और अगर फिर भी कोई आ, कमी रह गई है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट लिखकर मुझसे पूछ सकते हैं, तो मैं उनका जवाब आप लोगों को दूंगा। तो इसी तरीके से पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। So thank you so much for your time and have a nice day. मिलते हैं हमारी अगली, अगली वीडियो में। बाय।